V को आपने साइड पर रखा और आपने u का डेरिवेटिव ले लिया। चेन रूल का भी यूज़ होता है। चेन रूल उस वक्त यूज़ होता है जब आपके पास कंपोजिट फंक्शन मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, काफ़ी अर्से बाद मैं अपने चैनल पे दोबारा एक्टिव हो गया हूँ। इंशाल्लाह मैं वीडियोस डाला करूँगा, वीक में दो तीन चार वीडियोस इंशाल्लाह आ जाया करेंगी। आ, पहले जो मैं वीडियोस डालता था वो मैं एक कोर्स कंप्लीट करवाया करता था। फर्स्ट ईयर मैथमेटिक्स कवर करवाई, सेकंड ईयर मैथमेटिक्स कवर करवाई, कुछ चैप्टर्स रहते हैं एक दो, आ, लेकिन साथ साथ मैं अब आ, मैथ के कुछ जनरल टॉपिक्स हैं। जनरल टॉपिक्स का मतलब वो टॉपिक जो आप कोर्स में पढ़ते आ रहे हो, तो अब मैं कोर्स से हट के उनको सॉल्व करवाऊंगा। मैं कोई एक्सरसाइज सॉल्व नहीं करवाऊंगा, लेकिन ये उन स्टूडेंट्स के लिए जो बस एक टॉपिक समझना चाह रहे हैं। जैसे आज का टॉपिक है rules of derivative. अब जिसको Derivatives के रूल समझ रहे हैं वो इस वीडियो को देख सकते हैं। इसी तरीके की, इसी टाइप की मैं Short Videos अपलोड करूंगा पाँच से दस मिनट की। तो ये तो मैंने अपनी पसंद का टॉपिक चूज़ किया हुआ है। इसके अलावा आप लोग किसी और टॉपिक पे, इंटरमीडिएट का जो टॉपिक है उस पर अगर आप देखना चाहते हो, कोई वीडियो समझना चाह रहे हो कोई टॉपिक, तो आप मुझे कमेंट में बता दो। इंशाल्लाह जो सबसे ज़्यादा जिस टॉपिक के रिक्वेस्ट आएगी इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो वो बना दूंगा। अभी जो फेवरेट वाला है उस पर मैं स्टार्ट करता हूँ। वीडियो मैंने शूट की है, एंड पे मुझे एक बात याद आई है कि मैं जो बोर्ड पे करवा रहा हूँ इसकी तस्वीरें लेके एक PDF होगा और PDF वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा। जो मेरे नोट्स हैं वो आपको PDF फॉर्म में मिल जाएंगे, आप लोग डाउनलोड कर लेना ताकि आप लोगों को उससे भी पढ़ने में आसानी हो। एक चीज़ मैं बता दूं, देखो ये Short Videos हैं पाँच से दस मिनट की, इसमें मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा और इससे जो कनेक्टेड टॉपिक हैं इंशाल्लाह वो भी आइंदा वीडियोज़ में मैं अपलोड करूँगा। जैसे Derivatives की अगर बात की जाए तो Derivatives में सबसे बेसिक चीज़ है कि फंक्शन क्या होता है। तो ये फंक्शन क्या होता है या बाकी चीज़ें जो हैं, अभी कंपोजिट फंक्शन आएगा, ये सब चीज़ें जो हैं ये इंशाल्लाह हम बाद में अपलोड करेंगे। अभी जो टॉपिक है उसी से हम स्टिक रहेंगे। टॉपिक है rules of derivative. Derivatives के रूल्स क्या होते हैं। सबसे पहले आपको एक फंक्शन गिवन होना चाहिए। आप लेट कर लो आपके पास एक फंक्शन है y equal to f of x, ठीक है, और आपने क्या करना है, आपने इसको डिफ्रेंशिएट करना है। अब सबसे पहला रूल जो है डेरिवेटिव का वो ये है, उसको हम बोलते हैं cosntant rule. बहुत ही इजी रूल है। Cosntant rule ये होता है कि cosntant rule हमें ये बताता है कि कोई भी अगर आपके पास कांस्टेंट मौजूद है, कांस्टेंट मतलब कोई भी रियल नंबर आपके पास मौजूद है, रियल नंबर में रैशनल, इरेशनल सब नंबर्स कवर हो जाते हैं, तो उसका डेरिवेटिव जो है वो क्या होगा, ज़ीरो के बराबर होगा। तो d by D x, <clears throat> ये जो d अपॉन डी एक्स है डेरिवेटिव का ऑपरेटर है। जैसे एक प्लस ऑपरेटर होता है ना एडिशन का, इसी तरह डेरिवेटिव का ऑपरेटर जो है वो d अपॉन डी एक्स होता है, जिसको हम कहते हैं डिफरेंशियल ऑपरेटर। तो अगर आप एक कांस्टेंट c है, जिससे कांस्टेंट को मैं शो कर रहा हूँ c से, उसका अगर आप डेरिवेटिव लोगे तो वो हमेशा ज़ीरो के बराबर आएगा, क्योंकि कांस्टेंट चेंज नहीं होता तो ऑब्वियसली उसका डेरिवेटिव जो है वो ज़ीरो होगा। दूसरा रूल जो है वो है constant coefficient rule.
Constant coefficient rule. अब ये रूल क्या कहता है? ये रूल कहता है कि अगर आपके पास एक कोफिशिएंट है, लेकिन वो कोफिशिएंट क्या होना चाहिए? कांस्टेंट होना चाहिए। कोफिशिएंट क्या होता है? जो फंक्शन से मल्टीप्लाई हो रहा है। जैसे एक एग्जाम्पल है, मेरे पास एक फंक्शन है एफ ऑफ एक्स, ठीक है, उसके साथ एक कांस्टेंट मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिखो तो उसको हम कोफिशिएंट बोल रहे होते हैं, वो मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये कोफिशिएंट कांस्टेंट है। डेरिवेटिव का रूल कहता है इस कांस्टेंट को आप कर दो साइड पे, इस कांस्टेंट को कर दोगे आप साइड पे और आप डेरिवेटिव ले लोगे फंक्शन का, ठीक है। तो जो भी कोफिशिएंट है कांस्टेंट कोफिशिएंट, उसको आप कर दोगे साइड पे और आप फंक्शन का डेरिवेटिव ले लोगे। तीसरा रूल है और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको हम कहते हैं power rule. Power rule use क्यों होता है? पावर रूल उस वक्त यूज होता है जब आपके पास एक फंक्शन है और उस फंक्शन की होल पावर मौजूद है। मैं अभी फंक्शन की होल पावर की बात कर रहा हूं। जैसे आपके पास हो साइन एक्स का होल स्क्वायर, जिसको आप इस तरीके से भी लिखते हो साइन स्क्वायर एक्स, या आपके पास हो एल एन एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। यह है कि पूरे फंक्शन के ऊपर पावर मौजूद है। मैं इनकी बात नहीं कर रहा। जैसे अगर आपके पास लिखा हो साइन एक्स स्क्वायर, ये जो स्क्वायर है ये एक्स के ऊपर है, ये पूरे फंक्शन साइन के ऊपर नहीं है। इसी तरह आपके पास है एल एन एक्स स्क्वायर, ये स्क्वायर एक्स के ऊपर है, ये एक्स, एक्स, ये जो स्क्वायर है ये पूरे लॉग के ऊपर नहीं है, ठीक है। तो मैं जो अभी बात कर रहा हूँ वो मैं इसकी बात कर रहा हूँ कि अगर आपके पास एक पूरे फंक्शन के ऊपर पावर मौजूद है तो उस पर आप अप्लाई करते हो पावर रूल। और पावर रूल कहता क्या है? पावर रूल कहता है कि अगर आपके पास एक फंक्शन है और उसकी एक पावर एन मौजूद है, अब यहाँ पे जो एन है ये कांस्टेंट होना चाहिए। पावर रूल के लिए ये चीज़ बेस होती है, ये चीज़ कांस्टेंट, अ, पावर होती है। तो बेस जो है वो फंक्शन होना चाहिए, वेरिएबल होना चाहिए, और जो पावर है वो कांस्टेंट होनी चाहिए। वो कांस्टेंट में, अ, कोई भी रियल नंबर हो सकता है, तो आप पावर रूल अप्लाई करोगे। अगर वेरिएबल, अ, अगर बेस वेरिएबल ना हो या पावर कांस्टेंट ना हो तो आप पावर रूल नहीं लगाओगे। पावर रूल उसी वक्त लगता है जब पावर भी कांस्टेंट, बेस भी वेरिएबल। पावर रूल हमें ये कहता है कि जो पावर है इसको आप नीचे ले आओ, पावर जो एन थी इसको मैं नीचे ले गया। उसके बाद आप फंक्शन में से जो पावर है उसकी, उसमें से वन कम कर दो। पहले पावर एन थी, पावर को आप नीचे ले आए, उसके बाद पावर से आपने एक लेस कर दिया। उसके बाद पावर रूल कहता है कि आप मल्टीप्लाई करवाओ डेरिवेटिव ऑफ बेस से। यहां पे बेस क्या है? एफ ऑफ एक्स, तो आप मल्टीप्लाई करवाओगे डेरिवेटिव ऑफ बेस से। अब ये जो है ये कंप्लीट पावर रूल है। नॉर्मली जो आपने पावर रूल देखे हैं वो एक्स की फॉर्म में होते हैं, वो कंप्लीट नहीं है। ये समझ लो चेन रूल और पावर रूल को कंबाइन करके हमने कंप्लीट पावर रूल बनाया हुआ है। ये हर फंक्शन पे वैलिड है, कोई भी फंक्शन आपके पास मौजूद है आप उस पर ये पावर रूल अप्लाई कर सकते हो। कुछ मैं एग्जाम्पल डिस्कस करता हूँ ताकि आप लोगों को, अ, कॉन्सेप्ट जो है वो मज़ीद क्लियर हो जाए। जैसे, अ, जो पहला है इसकी अगर मैं एग्जाम्पल दूं यहाँ पे, आपके पास अगर लिखा हुआ है कि आपने टू का डेरिवेटिव लेना है तो टू का डेरिवेटिव क्या होगा? ज़ीरो होगा, क्योंकि टू एक कांस्टेंट है, डेरिवेटिव जो है वो उसका ज़ीरो है। इसी तरह अगर आपने डेरिवेटिव लेना है ए का, अब इस चीज़ पे आप लोग गौर करो, ये जो x है हम बोलते हैं कि इसके रिस्पेक्ट से हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं। अब इस x के अलावा अगर आपके पास यहाँ पे a आ जाए, b आ जाए, c कुछ भी आ जाए, तो वो क्या होंगे? वो सारे कांस्टेंट होंगे। एक तो है ना आपके फिक्स कांस्टेंट है, एब्सोल्यूट कांस्टेंट जिसको बोल दो, टू थ्री फोर। एक होते हैं आर्बिट्रेरी कांस्टेंट, आप कुछ भी पुट कर सकते हो, ए की वैल्यू टू हो सकती है, थ्री कुछ भी हो सकती है। तो एक्स के अलावा कोई भी अल्फाबेट आपके पास आ रहा है, ए बी सी, वो सब एज अ कांस्टेंट होंगे, तो उसका आप डेरिवेटिव क्या लोगे? जीरो लोगे। तो ये कॉन्सेप्ट भी मैंने क्लियर कर दिया। इस पे आ जाओ, अगर आपने डेरिवेटिव लेना है टू एक्स का, तो आप कांस्टेंट कोएफिशिएंट रूल अप्लाई करोगे, टू को साइड पे कर दोगे, टू साइड पे चला गया, और अब आप डेरिवेटिव ले लोगे एक्स का। किस तरीके से एक्स का डेरिवेटिव लोगे वो अब नेक्स्ट स्टेप में आप सीखोगे। ये जो पावर रूल है, सबसे मशहूर फॉर्म जो पावर रूल की है वो एक्स की फॉर्म में, कि लेट से अगर आपके पास मौजूद है एक्स क्यूब, ठीक है, अब देखो बेस वेरिएबल है, पावर जो है वो कांस्टेंट है। आप क्या करोगे, पावर पहले ले आओगे, पावर में से वन लेस कर दो, उसके बाद आप मल्टीप्लाई करवाओगे जो बेस का डेरिवेटिव है। बेस यहाँ पे क्या है, एक्स, आपको लेना पड़ेगा एक्स का डेरिवेटिव। ये तो सिंपल क्या हो जाएगा, अगर आप इसको देखो तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। अब बात रही कि एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है। देखो एक्स का डेरिवेटिव, इस चीज को जरा गौर से देखो, ये चीज आपको फाइंड करनी है। देखो ये चेंज को शो करता है, ये जो डी एक्स है ना, ये एक बेसिकली चेंज होता है, एक्स के अंदर चेंज डिवाइडेड बाय एक्स के अंदर चेंज, ऑब्वियसली वन होगा वो। मतलब मैं अगर आपको बोलूं कि आपके पास आज कितने पैसे आए हैं डिवाइडेड बाय आपके पास कितने पैसे आए हैं, तो दोनों चीज़ें सेम ही तो हैं। जब सेम चीज़ का आप रेशो लोगे तो आंसर क्या होगा, वन होगा। तो d x upon d x का आंसर वन होता है। लेकिन इस पर आप पावर रूल भी अप्लाई कर सकते हो अगर आप मजीद कॉन्सेप्ट क्लियर करना चाह रहे हो। वो ये है कि आप एक्स को इस तरह लिख सकते हो, एक्स की पावर वन। आप क्या करो, पावर रूल अप्लाई करो, पावर पहले आ गई, पावर में से आप वन लेस कर दो, वन माइनस वन जीरो, किसी भी नंबर की पावर जीरो हो आंसर क्या होता है, वन के बराबर होता है। तो x into power zero one, one को वन से मल्टीप्लाई करो आंसर वन आ जाएगा। तो यहां से आपने देखा x का डेरिवेटिव क्या होता है, वन होता है। तो आप पावर रूल से भी समझ सकते हो, और वैसे भी आप अगर थोड़ा सोचो तो ऑब्वियसली x के अंदर चेंज डिवाइडेड बाय x के अंदर चेंज वन के बराबर होगा। तो आपके पास इस फंक्शन का डेरिवेटिव क्या आ गया, थ्री एक्स स्क्वायर आ गया। अब एक और हम एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं, जैसे मैं लिखता हूं साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। अब यहां पे इस पूरे फंक्शन के ऊपर पावर क्या है, टू, तो पावर पहले आ गई, फिर ये जो टू पावर है, टू में से अगर आप वन लेस करो तो वन बचता है, लिखो या ना लिखो बात एक ही है। उसके बाद आप मल्टीप्लाई करवाओगे डेरिवेटिव ऑफ बेस से। बेस यहाँ पे क्या है, साइन एक्स, पावर टू है, बेस साइन एक्स है, मल्टीप्लाई करवाओगे साइन एक्स के डेरिवेटिव से। और साइन का डेरिवेटिव कॉस होता है, लेकिन वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे कि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का डेरिवेटिव क्या होता है। अभी तक के लिए ये कि आपने बेस का भी डेरिवेटिव लेना होगा। तो ये है कंप्लीट पावर रूल। आपके पास एक्स लिखा हो, आपके पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो, आपके पास कोई भी फंक्शन हो, अगर उस फंक्शन की होल पावर है, पावर को आप नीचे लाओगे, पावर में से वन कम करोगे और उसके बाद आप मल्टीप्लाई करवा दोगे बेस के डेरिवेटिव से। ये हो गया आपके तीन रूल कवर। उसके बाद कुछ इजी रूल है और वो है sum and difference rule. Sum and difference rule. Sum and difference rule काफ़ी इजी है समझने के लिए। वो ये है कि अगर आपके पास दो फंक्शंस हैं या दो से ज़्यादा हैं, for example derivative of f of x और एक फंक्शन है जी ऑफ एक्स, अब ये आपस में ऐड हो रहे हैं या ये आपस में सब्ट्रैक्ट हो रहे हैं, तो आप क्या करो, इन दोनों को अलग-अलग डिफ्रेंशिएट करो। मैं एफ ऑफ एक्स का भी अलग डेरिवेटिव लूंगा, मैं जी ऑफ एक्स का भी अलग डेरिवेटिव लूंगा, और फिर क्या करूंगा, उनको आपस में ऐड सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। ये रूल जो है ये दो फंक्शन पे भी वैलिड है, तीन चार पाँच जितने भी फंक्शन हैं आप इसी तरीके से रूल अप्लाई करोगे।